दोस्तों आज मैं आपको आपके फॉन कोलिंग से जुड़ी कुछ जरूरी बाते हैं जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है और आपके लिए इंपोर्टेंट भी है और आपके लिए यूस्पल भी ठीक है ये सैटिंग आपको basically मिलेंगे कहां पे और ये सैटिंग एचली है कौन सी और आपने activate कैसे करनी है डिक्टिवेट कैसे करने हैं मैं पूरा डिटेल में बताऊंगा तो मेरे वीडियो आपने यहां पे पूरा ध्यान से देख रहा है सोना मैशकार दोस्तों मेरा नाम हिराकेश कुमार और आप देख रहे हैं आरके न्यूस टैक चैनल आप मुझे इंस्टाग्राम में भी फॉल करते हैं त्लि तो कॉल करते टाइम आप कोलन स्क्रीन को रोटेट कर सकते हैं लेकिन नहीं होती है तो Под brand आपको यहां पर दिखा रहेता हूँ अचलिए मैं घाल कर रहा हैं जब मैं इस साइब रोटेल करूंगा तो मेरे screen rotate नहीं होगी नहीं होरी न तो मैं आपकी calling screen को rotate कर सकता हूं कैसे अपने क्या करना है अपने notification पैनल को करना है फिर आपने यहां पर option find out करना है वह कौन सा है ठीक है वह मैं आपको दिखा देता हूं वह हमारा portrait mode इसको आप on कर देंगे त्रौ ऍरौन करने से क्या ओगा आपकी फिर भी श्रौन स्क्राइब स्क्राइब अबहरा दुब नहीं होग्या आपको यहाप कर दिखा रहे तो मैं अन्यों कर दिया ठीक है फिर से मैं को लिग अलयोब प्रतुम बन्ति पैंफ्ल को Rotate Auto Rotate यहां पर क्लिक करना है फिर लॉंग प्रेस करने है ठीक है लॉंग प्रेस करने के बाद आपको इस तरह का interface मिलेगा तो आपने नीचे voice call screen को यहां पर on कर देना simply कर दिया फिर done पर क्लिक कर देना है फिर आपने यहां पर कोंग इस प्रिक करने है उसके बाद next trick जो next trick है ना उससे आप अपने phone की incoming call को log कर सकते हैं मतलब कि pattern, fingerprint, lock pin कुछ भी लगा सकते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा आपको उसके लिए आपको एक application की जोर्थ होगी incoming call वाली जिसका link मैं आपको description पे दे दूँगा lock set pattern, set lock pattern यहां पर अपने pattern रखना जाते हैं तो मैं आपर pattern रखूँगा ठीक है यहां पर enable lock कर देना है उसके बाद जब आपको call आईगी तो आपकी calling screen यहां पर locked हो जाएगी आपको pattern डानला होगा तभी वो call जो है pick होगी otherwise कोई भी आपकी phone को उठा नहीं पाएगा यह हमारी second setting ठीक है यह आपको try कर लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा बहुत ही कमाल की application है ठीक है उसके बाद उसके बाद आपको setting बताऊंगा जैसे कि आप किसी को आप किसी को मतलब आपका number को किसी ने forward किया हुग है तो आप पता कैसे लगाएंगे तो आप डाइलिंग पैट पर जाएंगे ठीक है यहां पर आपने अगर आप number forward करना चाहते हैं पहले आपको मैं पताता है आप number forward कैसे कर सकते हैं वह भी code कोड यूज करके अपने फोन का कोड यूज करेंगे तो और number forward हो जाएगा मैं करूंगा star two one ठीक है फिट star फिर मैं यहां पर कोई number डालूगा ठीक है तो ठीक है फोन पर मैं यह number डाल दिया ठीक है तो नमबर आप दिसकते हो फिर मैं यहां पर फोवर्ट हो चुकी है ठीक है आप इसे आप मतलब आपको पता कैसे लगा कि आपकी call forward हुई है फिर उसे आपने यहाँ पर code dial करना है तो basically अगर आपका number किसी ने आपका number पर किसी ने call forward की हुई है तो आपको पता कैसे लगा कि की हुई है या फिर नहीं की हुई है तो उसके लिए आपको यहां पर कोडाइल करना होगा स्टार्ड टू वन तर्ट एक तो वन है तो फिर आप डाइल करेंगे यहां पर यह कोड़ फोवर्ड हुई नहीं यह देख नोट फोवर्ड डेट नौट फोवर्ड टाटा सोरी आपक्स SMS, Synchronization, Pocket, Pad कोई भी चीज आपकी यहां पर forward नहीं है जैसे कि मैंने आप पहले call forward की थी वो गलत नंबर पर की थी तो आप जिसकी सीम है ना आप उसी नंबर पर आप forward कर सकते हैं ATL की तो ATL के नंबर पर BCNL की है तो BCNL के नंबर पर GO है तो GO के नंबर पर ठीक है तो आप पता चल लगे हमें कि कोई भी call यहां पर forward नहीं हुई है अब मैं आपको cool मदा के बताऊँगा कि आपने अपने call forwarding जितनी भी हुई है उन सब को erase कैसे करेंगे उसके लिए भी आपको यहां पर code लगाना होगा वो call लगाएंगे तो आपके device में जितनी भी call forward होगी सब ही erase हो जाएंगी वो कौन सी है ठीक है double hash two one hash ठीक है यह code आपने dial करना है उसके बाद आपने यहां से click कर देना है ठीक है तो आपके device में जितनी भी call forwarding होगी सब ही यहां पर erase हो जाएंगी ठीक है समझ गे ना दोस्वाप मैं आपको यहां पर last setting बताऊंगा जो कि बहुत ही जादा important है वो आपको dialing pad में जाएंगे यहां पर three dot पर click करेंगे setting वाले option में यहां पर जाएंगे फिर आपने निच्छी को scroll काऊना फिर other call settings में जाएंगे फिर यहां पर option मिलता है show caller information show information about the caller when you last talked their important dates and more ठीक है यह option है आपने और रखना है इससे क्यों होगा आपने जब last time किसे बात कि होगी के बार कियोते आपको ज़रूरत पढ़ जाती है कि आपने उस बंदेसाथ बात कब की थी तो आप यहां पर information निकाल सकते हैं कि आपने कब बात की थी को बात की थी और recording भी सुन सकते हैं तो यह option आपने यहां से और ही रखना है यह थी आज की settings calling के related मैं आशाह करता हूं आज की वीडियों आपको पसंद आएगी पसंद आएगी प्लीज लाइक कर देजिएगा सो बाई बाई टेकर जाहिंद बंदे मादरू